Hello friends, welcome back to Investment Unblocked. आज है एटीन्थ ऑफ जून और आज हम लोग एक ऐसे शेयर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में जिसने फरवरी में अपना हाई बनाया था 424 रुपीज़ का और अभी करेंटली 50% से भी ज़्यादा डिस्काउंट पे हमें मिल रहा है। फरवरी में हाई था 50, फरवरी में कंपनी ने हाई बनाया था और फरवरी से लेके अभी मतलब कि बस चार महीने में 50% से ज़्यादा हमें डिस्काउंट मिल चुका है उस कंपनी में। तो आइए डिस्कस करेंगे कि क्या वो कंपनी अच्छी है, क्या हम उसमें अपना पोजीशन बना सकते हैं और अगर बना सकते हैं तो स्टॉप लॉस कितना रहना चाहिए, हमारा टारगेट क्या होना चाहिए, कंपनी के फंडामेंटल्स स्ट्रॉन्ग हैं कि नहीं, ये सारा सब चीज़ आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो जिस कंपनी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं वो एक स्टील सेक्टर से बिलोंग करता है, जिंदल स्टेनलेस हिसार लिमिटेड। जैसा कि आप जानते हैं कि जिंदल स्टेनलेस हिसार लिमिटेड 1975 में इस्टेब्लिश हुआ था और कंपनी को हम जे एस एच एल नाम से भी जानते हैं। Jindal stainless limited one of the leading manufacture है स्टेनलेस स्टील का, फ्लैट प्रोडक्ट्स का। कंपनी इंडिया की number one speciality stainless company है जिसका more than 25% of the market share present है आज के टाइम में। अगर हम कंपनी के कुछ प्रोडक्ट्स की बात करें तो फेरो एलॉय हो गया, stainless steel slab, hot roll coil plates and sheets, वहीं पे cold roll coil and sheets के साथ साथ कंपनी स्पेशलिटी प्रोडक्ट जैसे रेजर ब्लेड हो गया, कॉइन ब्लैंकेट हो गया, लॉन्ग प्रोडक्ट्स जैसे और भी कई सारे प्रोडक्ट्स का मैन्युफैक्चर कंपनी करती है। कंपनी के बारे में जो एक और सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगती है वो ये है कि कंपनी मतलब कि Jindal stainless steel limited Hisar जो है वो वर्ल्ड की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है रेजर ब्लेड में। तो ये एक प्लस पॉइंट है हमारे लिए। अगर हम कंपनी के कुछ मार्केट नेटवर्क की बात करें तो कंपनी के पास दस कम दस सेल्स ऑफिस अवेलेबल हैं और वहीं पे अगर हम ग्लोबली देखें तो बारह से ज़्यादा इंटरनेशनल सेल्स रिप्रेजेंटेटिव अवेलेबल हैं अक्रॉस बहुत सारे कंट्री जैसे यूएस हो गया, यूएई हो गया, रशिया हो गया, वियतनाम हो गया एक्सेट्रा में। ये हुआ कंपनी के कुछ हिस्ट्री की बात। ये जो आप स्क्रीन पे अभी एक फ़ोटो देख रहे हैं वो Jindal stainless steel Hisar plant का ये एक इमेज है आपकी स्क्रीन पे। अब अगर हम कंपनी के कुछ फाइनेंशियल्स की बात करें, कुछ रेशियोज़ की बात करें, कुछ मार्केट कैप्स की बात करें तो मार्केट कैप जो है कंपनी का वो करीब पाँच हज़ार करोड़ का है। जब कंपनी ने अपना हाई बनाया था तब ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा था, लेकिन अभी करेंटली कंपनी का मार्केट कैप पाँच हज़ार करोड़ का है।
सबसे अच्छी बात ये है कि स्टॉक का पी बहुत कम है, 2.52 का पी है, वहीं पे इंडस्ट्री का पी भी लो में ही चल चल रहा है, 4.28 का पी, तो आप बोल सकते हैं almost half of the P जो इंडस्ट्री का पी है उसके कंपेयर में स्टॉक का पी अभी हाफ है। जो one of the best best bestest thing लग रही है मुझे इस कंपनी में। कंपनी के अगर ROCE के बारे में आप देखें तो कंपनी का ROCE 45% का है, जो कि आपको जनरली देखने को नहीं मिलता है ऐसे कंपनीज़ वगैरह में। जो नॉर्मल कंपनीज़ रहते हैं उसमें आपको 15 से 20% का अगर ROCE और ROE मिल गया तो काफ़ी है। लेकिन अभी जो आज हमें जिंदल स्टेनलेस हिसार लिमिटेड में जो देखने को मिल रहा है, कंपनी का ROCE 45% का है, वहीं पे ROE कंपनी का भी 50% का है, जो कि बहुत ही अच्छा है, one of the best thing है। सेकंड अगर हम बात करें तो एक साल में कंपनी ने आ, का रिटर्न जो है वो ऑलमोस्ट 10% का है, लेकिन हाँ कंपनी के कुछ शेयर्स जो हैं वो प्लेज हैं, कुछ नहीं बहुत ज़्यादा ही 85% ऑफ द जो शेयर्स हैं वो प्लेज है। ये एक नेगेटिव चीज़ है। लेकिन बीच में ऐसा भी बात चल रहा था कि जिंदल स्टेनलेस स्टील और जिंदल स्टेनलेस हिसार लिमिटेड दोनों का मर्जर होने वाला है और कुछ कैपेक्स के लिए कंपनी ने कुछ अपने स्टेक्स को, कंपनी के प्रोमोटर्स ने अपने कुछ स्टेक्स को प्लेज किया था। तो कंपनी के फाइनेंशियल्स अच्छे हैं, उस पर हम नेक्स्ट बात करेंगे। तो अभी तक अगर देखा जाए तो बस एक ये पॉइंट है जो प्लेज परसेंटेज है 85% का, ये थोड़ा सा खटक रहा है, वरना बाकी सारा चीज़ मुझे बहुत अच्छा दिख रहा है, चाहे वो ROC हो गया या ROE हो गया, स्टॉक का पी ले लीजिए, इंडस्ट्री का पी ले लीजिए, ये सब चीज़ मुझे टॉप क्लास देखने देखने को मिल रहा है, जिससे मैं सोच सकती हूँ कि हाँ अगर कोई पोजीशन बनाना चाहे तो बना सकता है। ये हमने बात किया कंपनी के कुछ रेशियोज़ के बारे में। अब अगर हम कंपनी को उसके पीयर्स के साथ कंपेयर करें, ये जो चार्ट आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये मैंने मार्केट कैप के हिसाब से अरेंज किया है। Jindal stainless J S L J S W steel का जो मार्केट कैप है वो सबसे ज़्यादा है। वहीं पे अगर हम जिंदल स्टेनलेस हिसार लिमिटेड की बात करें तो कंपनी सिक्स नंबर पे आती है। तो छोटी कंपनी तो नहीं कहेंगे, मार्केट कैप के हिसाब से अच्छा कंपनी है, फिफ्थ सिक्स पोजीशन पे आ रहा है। आई होप कि कुछ दिन में जब कंपनी के शेयर प्राइस में हमें थोड़ा अच्छा इंक्रीमेंट देखने को मिले तो ये बढ़ के शायद फोर्थ या फिफ्थ पोजीशन पे कंपनी आ सकती है। दूसरा अगर हम देखें कि कंपनी का पी, तो आप देख सकते हैं जे एस डब्ल्यू स्टील का पी छः पे चल रहा है, टाटा स्टील अभी 2.7 पे है, सेल 2.6 पे, वहीं पे A P L Apollo tubes का बहुत ज़्यादा पी है। तो इतने जहाँ पे आपका इंडस्ट्री का पी चार का चल रहा है और ऐसे शेयर्स का पी फोर्टी पे चल रहा है, तो कोई मतलब नहीं बनता है ऐसे हाई वैल्यूड कंपनी में इन्वेस्ट करने का।
पांचवी अगर कंपनी की बात करें जिंदल जिंदल स्टील का तो इसका भी पी अभी 2.8 पे है, जिंदल स्टेनलेस हिसार का 2.5 पे है और जिंदल सौ का 6 पे है। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो ये जो दो तीन कंपनी है, जैसे टाटा स्टील हो गया, सेल हो गया, जिंदल स्टील हो गया, जिंदल स्टेनलेस हिसार हो गया, तो ये जो चार पांच कंपनी है ये आप बोल सकते हैं कि अपनी इंडस्ट्री के पी से अभी लो पे ट्रेड कर रही है। और मार्केट के मार्केट कैप के हिसाब से भी देखें तो सारी कंपनियां अच्छी हैं, आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। वहीं पे कंपनी के ROCE के बारे में हमने बात किया था तो आप देख सकते हैं इसका जिंदल स्टेनलेस हिसार का ROCE सबसे ज़्यादा है 45 परसेंट फोर्टी फाइव परसेंट का। वहीं पे अपोलो टायर्स का जो कि काफ़ी हाई वैल्यू में अभी ट्रेड हो रहा है उसका थर्टी फोर परसेंट का है। और अगर सब में मैं कंपेयर करूँ तो सबसे ज़्यादा जो सबसे अच्छा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो जिंदल स्टेनलेस स्टील का ही है जो कि फोर्टी फाइव परसेंट का है। ये हुआ कंपनी का कुछ पीयर कंपेरिजन जो हमने किया। अगर हम कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स को देखें तो जो यहाँ पे अच्छी बात मेरे को दिख रही है, देखिए आप जून 2019 में कंपनी का Operating Profit 253,000 करोड़ का था। 253 करोड़ से 19 में, फिर 20 में वो आ, कोरोना पेंडेमिक के कारण घटा, लेकिन फिर वहाँ से जो एक राइज़ हमें देखने को मिल रहा है 300, पौने चार सौ, चार सौ, सवा चार सौ, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ और सीधे अब 605 करोड़। तो कंपनी के Operating Profit में तो अच्छा हमें इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है फ्रॉम 200 से 600 अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट टू पॉइंट फाइव परसेंट का टू पॉइंट फाइव एक्स हो चुका है कंपनी का Operating Profit. वहीं पे अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें उसमें भी आप देखिए तो पाँच पाँच गुना हो चुका है। दो हज़ार उन्नीस में एक सौ पाँच का था, वहीं अभी 2022 में फाइव सेवेंटी थ्री का है, ऑलमोस्ट एक सौ से पाँच सौ हो चुका है कंपनी का नेट प्रॉफिट भी। तो ये चीज़ मुझे ज़्यादा अच्छा देखने को लगा कि कंपनी धीरे धीरे स्लोली अच्छा ग्रेजुअली ग्रो कर रही है और आने वाले टाइम में कंपनी का मार्केट कैप अभी और बढ़ना चाहिए और कंपनी और अच्छा परफॉर्म कर सकती है। नेक्स्ट जो हमारा है वो है नेट प्रॉफिट एंड लॉस। अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस में बात करें स्टेटमेंट में तो Operating Profit में आप देखिए कि यहाँ पे तो कंपनी का एक छोटा सा अच्छा सा प्यारा सा छोटा छोटा ग्रोथ चल रहा था, 744 करोड़, 860 करोड़, 980 करोड़, फिर यहाँ पे 1200 हुआ, फिर यहाँ 1000, फिर 900। उसके बाद देखिए मार्च 2020 में जब पेंडेमिक आया तो इसमें हमें हल्का सा स्लो डाउन देखने को मिला। 1000 से कंपनी नौ सौ पे करीब 100 करोड़ का हमें Operating Profit में एक डाउनफॉल देखने को मिला। लेकिन यहाँ से आप देखिए ये हुआ 2021 में 900 से 1100 और 1100 से सीधे ये 2100 ऑलमोस्ट डबल हो गया। जो मैं आपको बताई थी कि कंपनी के फाइनेंशियल के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, तो मुझे ये कंपनी का ये चीज़ काफ़ी अच्छा लगा कि 2021 से 2022 में Operating Profit ऑलमोस्ट डबल हो गया है। तो अभी और जो गवर्नमेंट के कुछ कुछ एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ को लेके रूल्स एंड रेगुलेशंस आए हैं, मे बी नेक्स्ट क्वार्टर में या नेक्स्ट जो रिजल्ट आएगा उसमें हमें एक थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल सकता है। लेकिन फॉर द लॉन्ग रन मुझे लगता है कि ये अभी बहुत इसके लिए आसमान खाली है, ये आराम से अभी और बढ़ सकता है, इसके अंदर क्षमता है कि ये और बढ़े। अगर हम पीबीटी की बात करें तो पीबीटी में भी देखिए आप पहले दो हज़ार सोलह से देखिए तो फोर्टी फोर था, फिर ये ऑलमोस्ट दस गुना हो गया, चार सौ, फिर आठ सौ दुगुना, फिर यहाँ पे 2019-20 में हमें एक डाउनफॉल देखने को मिला। लेकिन फिर 2020 के बाद जो कंपनी ने अपना एक रन दिया 500 से आठ, साढ़े आठ सौ और साढ़े आठ सौ से सीधे चौबीस सौ, तो ये चौगुना यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छा चौवालीस से हमें चार सौ सात का एक इंक्रीमेंट देखने को मिला। और सेम चीज़ हमें मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन से ट्वेंटी ट्वेंटी टू में देखने को मिला। ये आप देख सकते हैं ये जो एक शानदार इंक्रीमेंट आया था ये 2016 से 2017 के बीच में आया था। तो इस चीज़ को हम अभी चार्ट पे भी देखेंगे कि चार्ट पे क्या हमें कुछ वैसा एक करेक्शन या एक अच्छा मतलब कि मूव देखने को मिला था कि नहीं। तो चार्ट में हम 2016 और 2017 का मूव के भी बारे में बात करेंगे। और फाइनली जब अभी जो हमारा ये मूव आया है 800 से लेके 2400 तक का, इसका भी मूव हम लोग अभी कंपनी के शेयर प्राइस में टेक्निकल चार्ट पे समझेंगे। तो ये कुछ आ, हमने कंपनी का कुछ रेशियोज़ वगैरह बात किया और हम सीधे चलते हैं कंपनी के चार्ट के ऊपर। अगर हम कंपनी के चार्ट पे चलें तो जैसा कि हम आपसे बात कर रहे थे कि 2016 से 2017 के बीच में एक काफ़ी अच्छा इंक्रीमेंट आया था शेयर प्राइस में। तो अगर देखा जाए तो 2016 में 2016 अगस्त का देखा जाए तो कंपनी यहाँ पे करीब साठ रुपये के करीब ट्रेड हो रही थी। अगर यहाँ देखा जाए अप्रैल अप्रैल में तो कंपनी सत्ताईस रुपये के करीब ट्रेड हो रही थी और वहीं पे 2017 लास्ट होते होते 2017 में कंपनी ऑलमोस्ट दो सौ चालीस पे पहुँच गई, मतलब कि सत्ताईस से बोलिए कि ऑलमोस्ट दो सौ सत्तर हो गया, ऑलमोस्ट टेन पर दस गुना हमें यहाँ पे इंक्रीमेंट देखने को मिला। और सेम चीज़ हमें कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी देखने को मिला था। तो ये तो आपने देखा कि ये क्या शानदार एक बुल रन था यहाँ 2016, 2017 से 2016 से लेके 2017, 2018 तक। और वही बुल रन अभी हमें मार्च 2020 से लेके 2022 तक में देखने को मिला। तो ये बात सही है कि बहुत कम टाइम में कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना के दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। लेकिन ये जो बुल रन था मार्च 2020 में, जब कंपनी ने फिर से अपना वही तीस रुपये के करीब का लो बनाया था, तो मार्च 2020 में तीस रुपये का लो और फिर उसके बाद सीधे दो साल में तीस रुपये से चार सौ तीस रुपये हो जाना, तो इतने कम टाइम में इतना बड़ा बुल रन अगर होता है तो मार्केट में करेक्शन आना ज़रूरी हो जाता है मार्केट को एक बैलेंस में लाने के लिए। तो मुझे लगता है कि ये करेक्शन जितना होना था हो चुका है। अगर आप फिर भी वेट करना चाहते हैं तो आप इस लेवल का वेट कर सकते हैं कि अगर कंपनी का शेयर शेयर प्राइस दो सौ साठ सत्तर के एक सौ एक सौ साठ सत्तर के करीब आता है तो आप इसमें आराम से पोजीशन बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये जो हाई बनाया था ये करीब 190 का हाई बनाया था। तो अभी जब मार्केट में करेक्शन आएगा तो मुझे लग रहा है कि अभी करेक्शन आना बाकी है, अभी और थोड़ा शेयर प्राइस नीचे जाएगा तो आप 160 170 का वेट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप आ, आ, बनाते हैं आप पोजीशन तो आराम से आपका जो टारगेट रहेगा वो छः सात महीने में अचीव हो जाना चाहिए। तो आ, मैं मुझे लग रहा है कि अगर आप यहाँ पे कहीं पे पोजीशन बनाते हैं अपना एक सौ साठ सत्तर के करीब तो फिर से आप लगभग तीन सौ साढ़े तीन सौ का टारगेट देख सकते हैं आने वाले कुछ एक डेढ़ साल के अंदर, जो कि almost two X one X two X हो जाएगा आपका, सौ परसेंट से ज़्यादा आपको गेन मिल जाएगा। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं, कंपनी अच्छी है, कंपनी फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। आ, बाकी मैं अब क्या बोलूँ, आप तो देख चुके हैं जितना भी कंपनी का रेशियोज़ वगैरह था वो सारा हमने देखा, Operating Profit कैसे बढ़ रहा है वो हमने देखा। तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में कंपनी हमें अच्छा प्रॉफिट बना के दे सकती है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये एक राउंड बॉटम का जो हमें ब्रेकआउट देखने को मिला था, उसके बाद कंपनी ने 240 से 430 तक गया और अभी फिर से 204 पे आके ट्रेड हो रहा है। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ से जब ये राउंड बॉटम कंप्लीट करेगा यहाँ पे तो ये 435 440 तक कंपनी का शेयर प्राइस आ सकता है, लेकिन इसमें टाइम लग सकता है। डिपेंड ये भी करता है कि अभी जो हमें मार्केट में ये करेक्शन देखने को मिल रहा है, ये करेक्शन और कितना दिन तक चलता है। इसलिए मुझे लग रहा है कि अभी जो कंपनी का शेयर प्राइस 204 पे ट्रेड हो रहा है, वो मेरे को लग रहा है कि आराम से 170 180 तक आ सकता है। तो आप यहाँ पे अपना पोजीशन बना सकते हैं। आप जीटीटी ऑर्डर अभी लगा के रख सकते हैं, जब एग्जीक्यूट होगा तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन जब आप जीटीटी ऑर्डर लगाते हैं तो एक छोटा अमाउंट ही आप, छोटा कम अमाउंट ही आप इन्वेस्ट करें, उसके बाद जब जीटीटी ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट हो जाए तब आप फाइनल डिसीजन लें कि आपको और इसमें इन्वेस्ट करना है या नहीं। ये मेरा एक छोटा सा कोशिश था आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देने का। आ, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट या इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र नहीं हूँ। सो एक बार अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र से आप कंसल्ट कर लीजिए और फिर इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much. Investment Unblocked, bye bye.